हेलो स्टो मैं हुरुजद दोस्तो कोई भी सीरियल क्यों नहों हर किसी में विलेंग जरूर होता है लेकिन या तो वक्त के साथ वो विलेंग सुधर जाता है या फिर उसका परदा फाश हो जाता है और उसका सीरियल से आउट कर दिया जाता है लेकिन सीरियल गुम है किसी के प्यार में मैं अब एक ऐसा विलेन जो है वो स्टार्टिंग से आया बैठा है जो कि ना तो सुधर रहा है ना ही जाने का नाम दे रहा है जी हाँ दोस्तों पत्र लेखा एक सवाल लोगों के मन में लगातार चल रहा है कि आखिरकार ये पत्र लेखा का जो किरदार है वो आखिरकार कब सुधरेगा या फिर कब इसके काले जो कारणामे हैं वो उसके चाहने वालों के सामने आएंगे यानि कि भवानी काकू, निनात काका, ओमी काका जो कि पत्र लेखा को अपनी बेटी से ज़्यादा प्यार करते हैं आखिरकार कब उन्हें पता चलेगा कि ये पत्र लेखा कितने बड़े बड़े काम कर चुकी है साही और विराठ की लाइफ को डिस्ट्रॉई करने के लिए तो आइये जोस तो आज कि सुडेमें जानते हैं आपके इसी सवाल के जवाब के बारे में जो कि आज कि सुपा है खेर दोस्तो वीडियो के स्टाइटिंग में मैं आपको एक चीज है पर क्लियर कर देता हूँ कि जो सीन में आपको यहां पर बताने वाला हूँ उसमें बहुत सारा धेर सारा टाइम फिलहाल लगने वाला है क्योंकि दोस्तों आप लोगों की सवाल थे इसलिए ही मैं इस टॉपक पर वीडियो बना रहा हूँ तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको एक चीज क्लियर कर देता हूँ कि इंडियन टेलिविजन के इतियास का ये पहला ऐसा विलेन होने वाला है जो कि स्टार्टिंग के सीरियल के फर्स्ट एपिसोड से लेकर आखरी एपिसोड तक आपको सीरियल में देखने को मिलेगा यानि कि ये चीज तो भूल जाएए कि पत्र लेखा इस सीरियल से निकलने वाली है या फिर चले जाने वाली है तो यहाँ पर आपको इस से पत्र लेखा की फैंस को खुशी जरूर मिली होगी लेकिन जो पत्र लेखा की हीटर्स है उनको बहुत बुरा लगा होगा तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर मैं पर आपको बताता हूं उस मुवमिंट के बारे में जो कि सिरिल में सबसे बड़ा पत्र लेखा के लिए मुसीवट साबित होगा ये ही वो मुमिन्ट होगा जब पत्र लेखा को चहाने वाले भी पत्र लेखा को छोड़ कर दो कदम पीछे ले लेंगे और भवाने काकू तक पत्र लेखा की कलास लगाते वे आपको नजर आएगी और इस मुमिन्ट से जो है सभी घरवालों को पता चल जाएगा कि जो घर की सच में भलाई चाती है वो और कोई नहीं बलकि सई है और जो सारा किया धरा लड़ाई जगड़े हैं उसका कारण ये पत्र लेखा ही है दोस्तो आप सभी का एक सवाल और था जो कि इसी से जुड़ा है वो आखिरकार ये है कि क्या आखिरकार पत्र लेखा जो है वो माँ बनने वाली है क्योंकि ऐसी अपडेट पहले भी आ रही थी इसके बारे मैंने आपको पहले बताया था कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है क्योंकि ये बहुत टाइम बाद में होगा और वो साजिशोगी साई और विराट को अलग करने की वो जो है सभी घरवालों को ये बताने वाली है कि वो विराट के बच्चे की माँ बनने वाली है और आप सभी को ये जानकर हैरानी होगी ये मोमेंट तब आने वाला है जब समराट सीरिल में मौजूद रहेगा यानि कि समराट इस वक्त तक सीरिल से गया नहीं होगा, वो सीरिल में रहेगा तो ऐसे में दोस्तों जब ये खबर घर वालों के पास पहुंचेगी कि पत्र लेखा जो है विराट की बच्चे की माँ बनने वाली है तो यहाँ पर उनके वक्त बलत जाएंगे, जजबाज बजल जाएंगे और सही के पास तो आप्शन कुछ नहीं होगा और वो क्या करे उससे कुछ समझ में नहीं आएगा और ये खबर जो है समराट ही सही तक पहुंचाने वाला है कि पत्र लेखा जो है उसके पेट में विराट का बच्चा है ऐसे में दोस्तों यहाँ पर उनकी लाइफ फूरी तरीके से डिस्ट्रॉय होती वी आपको नज़र आएगी और ये साजिश कहीं ना कहीं काम्याब होते वे भी सीरिल में आपको नज़र आएगी लेकिन दोस्तों वह कहता है ना कि जूट कितने दिन तक ही टीकेगा बुराई का सफाया होना ही होना होता है और पत्र लेखा कि इस जूट का सफाया भी सीरिल के अंदर साई और समराट मिलकर ही करने वाले हैं क्योंकि यहाँ पर एक बार फिर से जैसे के भी मुमेंट सल रहा है कि इस मुमेंट में जो है सभी ने गुनेगार बना डाला है विराट को और इस सीरिल में विराट के साथ यह होने वाली नाइनसाफी या फिर इनसाफी जो भी है यह रुकने वाली नहीं है हर बार विराट को ही हर चीज का जिम्मिदार बनाया जाएगा एंड यह जो moment आने वाला है जिसके बारे मैं आपको बता रहा हूँ जहां पर पत्र लेका कहेगी कि वो मां बनने वाली है इसका बिल भी जो है वो विराट के नाम पर ही पटेगा और समराट से लेकर सही और सही के चहाने वाले लोग सभी लोग जो है वो विराट को ही इसका गुनहेगार मानेंगे और समराट का गुसा किस लेवल पर होगा उस समय यह आप समझी सकते हैं दोस्तो एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ बीच में इसमें बहुत टाइम लगने वाला है इतना टाइम लगने वाला है कि मैं आपको नहीं बता पा रहा हूँ कि कितना टाइम लगेगा क्योंकि बहुत बड़ी गणित हो जाएगी अगर मैं जूडना शुरू कर दूँगा कि अब आपको देखने को मिलेगा लेकिन हाँ देखने को जरूर मिलेगा भले ही 5-6 महीने बाद देखने को मिले हैं वो अब देखते हैं क्या होता है तो ऐसी में दूस्तों इस सारा बिल विराट के नाम पर फटेगा और पत्र लेखा जो है अपने आपको बहुत ही बड़ी शातिर समझेगी कि मैंने एक चाल चली और सही और विराट एक बार में अलग हो गए लेकिन यहाँ पर सिचुईशन घर में ऐसी हो जाने वाली है कि पत्र लेखा को लगेगा कि अब वो अपने जाल में खुदी फस्ते जारी है क्योंकि यहाँ पर विराट के प्रती जो घरवालों का व्यहवार है वो इतना गंदा हो जाएगा कि पत्रलेका को लगेगा कि मेरी एक साजिश के वज़े से विराट की लाइफ डिस्ट्रॉई हो रही है सही की जगापर और यहाँ पर घर में इतना कुछ बवाल हो जाएगा इतनी सिच्वेशन बिगड जाएगी गंदी सिच्वेशन हो जाएगी कि यहाँ पर पत्रलेका खुद उगलने वाली है अपना सच कि उसने सिर्फ और सिर्फ जूट बोला और उसके पेट में कोई विराट का बच्चा न पत्रलेका का असली चहरा क्या है जी यहां दोस्तों आपको बता देता हूं कि यह मोमेंट बहुत ही इंट्रोस्टिंग सीरिल में आपके लिए होने वाला है वेल टाइम बहुत लगने वाला है लेकिन यह मोमेंट आने वाला है अब यहां पर सवाल यह उड़ता है कि क्या का कुछ जो की सई को हमेशे पीछे पड़ी रहती है क्या वो पत्र लेखा को भी घर से निकालने की बात करेगी तो दोस्तों आपको यहाँ पर बता दू कि अगर पत्र लेखा को यहाँ पर भवानी का को सुनाने तो बहुत कुछ वाली है यहाँ पर पूरी तरीके से सभी को बता चल जाएगा कि पत्र लेखा का असली चहरा क्या है और यहां से पत्र लेखा की उल्टी गिंती भी शुरू हो जाएगी। दोस्तों बहुत से लोग पूछ रहेते कि क्या पत्र लेखा सीरियल में से कुछ समय बात छोड़ कर चले जाएगी सीरियल जब समराठ सीरियल को छोड़ देगा क्या उसके बाद पत्र लेखा भी चले जाएगी तो दोस्तों आपको बता देता हम कि पत्र लेखा का किरदार भ भूमिका निभाएगा ही निभाएगा यहाँ पर दोस्तो आपको लग रहा होगा इतनी सारी बाते सुनकर पत्र लेखा के बारे में कितना कुछ गलत किया है लेकिन दोस्तो एट लास्ट में आपको ये बात भी बता देता हूँ कि पत्र लेखा ही वो शक्ष होने वाली है जो description में मैं आपको link दे दूँगा तो वो आप देख लीजेगा आपको पता चल लाएगा कि ending कैसे होगी serial कि I think आपको ये information अच्छे लगी होगी वीडियो पसंद आया होगा और आपके सवालों का जवाब आपको मिल गया होगा क्योंकि दोस्तों एक चार बार रिपीट करते हुए आया हूँ कि टाइम बहुत लगने वाला है तो प्लीज आप अपडेट को समझने कोशिश किजिए और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके प्लीज आपको